नमस्कार। प्रस्तुत है munshi premchand जी के द्वारा लिखी हुई एक कहानी, आखिरी मंजिल। आह, आज तीन साल गुजर गए। यही मकान है, यही बाग है, यही गंगा का किनारा, यही संगमरमर का हौज, यही मैं हूँ और यही दरो दीवार। मगर इन चीज़ों से दिल पर कोई असर नहीं होता। वह नशा जो गंगा की सुहानी हवा के दिलकश झोंकों जैसा दिल पर छा जाता था, उस नशे के लिए अब जी तरस के रह जाता है। वह दिल ही नहीं रहा। वह युवती जो ज़िंदगी का सहारा थी, अब इस दुनिया में नहीं है। मोहिनी ने बड़ा आकर्षक रूप पाया था। उसके सौंदर्य में एक आश्चर्यजनक बात थी। उसे प्यार करना मुश्किल था। वह पूजने के योग्य थी। उसके चेहरे पर हमेशा एक बड़ी लुभावनी आत्मिकता की दीप्ति रहती थी। उसकी आंखें, जिनमें लाज, गंभीरता और पवित्रता का नशा था, प्रेम का स्रोत थे। उसकी एक एक चितवन, एक एक क्रिया, एक एक बात उसके हृदय की पवित्रता और सच्चाई का असर दिल पर पैदा करती थी। जब वह अपनी शर्मीली आंखों से मेरी ओर ताकती तो उसका आकर्षण, उसकी गर्मी मेरे दिल में एक ज्वार भाटा सा पैदा कर देती थी। उसकी आंखों से आत्मिक भावों की किरणें निकलती थी, मगर उसके होठ प्रेम की बाणी से अपरिचित थे। उसने कभी इशारे से भी उस अथाह प्रेम को व्यक्त नहीं किया जिसकी लहरों में वह खुद तिनके की तरह बही जाती थी। उसके प्रेम की कोई सीमा न थी। मोहिनी का प्रेम वह प्रेम था जो मिलने में भी वियोग के मज़े लेता था। मुझे खूब याद है, एक बार जब उसी हौज के किनारे चांदनी रात में मेरी प्रेम भरी बातों से विभोर होकर उसने कहा था, आह, वह आवाज़ अभी भी मेरे हृदय पर अंकित है। मिलन प्रेम का आदि है, अंत नहीं। प्रेम की समस्या पर इससे ज़्यादा शानदार, इससे ज़्यादा ऊंचा ख्याल कभी मेरी नज़र में नहीं गुजरा। वह प्रेम जो चितवनों से पैदा होता है और वियोग में भी हरा भरा रहता है, वह वासना के एक झोंके को भी बर्दाश्त नहीं कर सकता। संभव है कि यह मेरी आत्मस्तुति हो, मगर वह प्रेम जो मेरी कमजोरियों के बावजूद मोहिनी को मुझसे था, उसका एक कतरा भी मुझे बेसुध करने के लिए काफ़ी था। मेरा हृदय इतना विशाल ही न था। मुझे आश्चर्य होता था कि मुझमें वह कौन सा गुण है जिसने मोहिनी को मेरे प्रति प्रेम से विह्वल कर दिया था। सौंदर्य, आचरण की पवित्रता, मर्दानगी का जौहर, यही वह गुण है जिन पर मोहब्बत निछावर होती है। मगर मैं इनमें से एक पर भी गर्व नहीं कर सकता था। शायद मेरी कमजोरियां ही उस प्रेम की तड़प का कारण थी।
मोहिनी में वह अदाएँ न थी जिन पर रंगीली तबीयतें फिदा हो जाया करती हैं। तिरछी चितवन, रूप गर्व की मस्ती भरी हुई आँखें, दिल को मोह लेने वाली मुस्कुराहट, चंचल वाणी, उसमें से कोई भी चीज़ यहाँ न थी। मगर जिस तरह चाँद की मध्यम सुहानी रोशनी में भी कभी कभी फुहारें पड़ने लगती हैं, उसी तरह निश्चल प्रेम में उसके चेहरे पर एक मुस्कान कौंध जाती और आँखें नम हो जाती। यह अदा न थी, सच्चे भावों की तस्वीर थी जो मेरे हृदय में पवित्र प्रेम की खलबली पैदा कर देती थी। शाम का वक्त था, दिन और रात गले मिल रहे थे। आसमान पर मतवाली घटाएँ छाई हुई थी और मैं मोहिनी के साथ उसी हौज के किनारे बैठा हुआ था। ठंडी ठंडी बयार और मस्त घटाएँ हृदय के किसी कोने में सोते हुए प्रेम के भावों को जगा दिया करती है। मगर मतवालापन जो उस वक्त हमारे दिलों पर छाया हुआ था, उस पर मैं हजारों होशमंदियों को कुर्बान कर सकता हूँ। ऐसा मालूम होता था कि उस मस्ती के आलम में हमारे दिल बेताब होकर आँखों से टपक पड़ेंगे। आज मोहिनी की जबान भी संयम की बेड़ियों से मुक्त हो गई थी और उसके प्रेम में डूबी हुई बातों से मेरी आत्मा को जीवन मिल रहा था। एकाएक मोहिनी ने चौंक कर गंगा की तरफ देखा। हमारे दिलों की तरह उस वक्त गंगा भी उमड़ी हुई थी। पानी की तरह उद्विग्न उठती गिरती सतह पर एक दिया बहता हुआ चला जाता था और उसका चमकता हुआ अक्स थिरकता और नाचता एक पुच्छल तारे की तरह पानी को आलोकित कर रहा था। आह, उस नन्ही से जान की क्या बिसात थी। कागज के चंद पुर्जे, बाँस की चंद तीलियाँ, मिट्टी का एक दिया कि जैसे किसी अमृत लालसाओं की समाधि थी, जिस पर किसी दुख बांटने वाले ने तरस खाकर दिया जला दिया था। मगर वह नन्ही सी जान, जिसके अस्तित्व का कोई ठिकाना न था, उस अथाह सागर में उछलती हुई लहरों से टकराती, भंवरों से हिलकोरे खाती, शोर करती हुई लहरों को रौंदती चली जाती थी। शायद जल देवियों ने उसकी निर्बलता पर तरस खाकर अपने आंचल में उसे छिपा लिया था। जब तक वह दिया झिलमिलाता और टिमटिमाता हमदर्द लहरों से झकोरे लेता दिखाई दिया, मोहिनी टकटकी लगाए खोई सी उसकी तरफ ताकती रही। जब वह आँखों से ओझल हो गया तो वह बेचैनी से उठ खड़ी हुई और बोली, मैं किनारे पर जाकर उस दिए को देखूँगी।
जिस तरह हलवाई की मनभावन पुकार सुनकर बच्चा घर से बाहर निकल पड़ता है और चाव भरी आंखों से देखता है और अधीर आवाज़ों से पुकारता उस नेमत के थाल की तरफ दौड़ पड़ता है, उसी जोश और चाव से मोहिनी नदी के किनारे चली। बाग से नदी की सीढ़ियां बनी हुई थी। हम दोनों तेजी के साथ नीचे उतरे और किनारे पहुंचती ही मोहिनी ने खुशी के मारे जोर से कहा, अभी है, अभी है, देखो वह निकल गया। वह बच्चों का सा उत्साह और उद्विग्न अधीरता जो मोहिनी के चेहरे पर उस समय थी, मुझे कभी न भूलेगी। मेरे दिल में सवाल पैदा हुआ, उस दिए से ऐसा हार्दिक संबंध, ऐसी विह्वलता क्यों? मुझ जैसा कवित्व शून्य व्यक्ति उस पहेली को जरा भी न बूझ सका। मेरे हृदय में आशंकाएं पैदा हुई। अंधेरी रात है, घटाएं उमड़ी हुई हैं, नदी बाढ़ पर, हवा तेज, यहाँ इस वक्त ठहरना ठीक नहीं। मगर मोहिनी, वह चाव भरे भोलेपन की तस्वीर उसी दिए की तरफ आंखें लगाए चुपचाप खड़ी थी और वह उदास दिया यूं हिलता मचलता चला जाता था, न जाने कहाँ किस देश जा रहा हो। मगर थोड़ी देर के बाद वह दिया आंखों से ओझल हो गया। मोहिनी ने निराश स्वर में पूछा, बुझ गया होगा? और इसके पहले कि मैं जवाब दूं, उस डोंगी के पास चली गई जिस पर बैठकर हम कभी-कभी नदी की सैरें किया करते थे, और प्यार से मेरे गले से लिपट कर बोली, मैं उस दिए को देखने जाऊंगी कि वह कहाँ जा रहा है, किस देश को जा रहा है। यह कहते कहते मोहिनी ने नाव की रस्सी खोल ली। जिस तरह पेड़ों की डालियां तूफान के झोंकों से झंकोले खाती है, उसी तरह डोंगी डावाडोल हो रही थी। नदी का वह डरावना विस्तार, लहरों की वह भयानक छलांगें, पानी की वह गरजती हुई आवाज़, इस खौफनाक अंधेरे में इस डोंगी का बेड़ा पार क्यों कर होगा? मेरा दिल बैठ गया। क्या उस अभागे की तलाश में यह कश्ती भी डूबेगी? मगर मोहिनी का दिल उस वक्त अपने बस में न था। उसी दिए की तरह उसका हृदय भी भावनाओं की विराट लहरों भरी गरजती हुई नदी में बहा जा रहा था। मतवाली घटाएं झुकती चली आती थीं कि जैसे नदी के गले मिलेंगी और वह काली नदी यूं उठती जैसे बादलों को छू लेगी। डर के मारे आंखें मूंदी जाती थी। हम तेजी के साथ उछलते, कगारों के गिरने की आवाज़ें सुनते, काले काले पेड़ों का झूमना देखते चले जा रहे थे। आबादी पीछे छूट गई और हम बस्ती के आगे निकल गए। एकाएक मोहिनी चौंक कर उठ खड़ी हुई और बोली, अभी है, अभी है, देखो वह चला जा रहा है।
मैंने आंख उठाकर देखा, वह दिया ज्यों का त्यों हिलता मचलता चला जाता था। उस दिए को देखते हम बहुत दूर निकल गए। मोहिनी ने यह राग आलापना शुरू किया। मैं साजन से मिलने चली। कैसा तड़पा देने वाला गीत था और कैसी दर्द भरी रसीली आवाज़, प्रेम और आंसुओं में डूबी हुई। मोहक गीत में कल्पनाओं को जगाने की बड़ी शक्ति होती है। वह मनुष्य को भौतिक संसार से उठाकर कल्पना लोक में पहुंचा देता है। मेरे मन की आंखों में उस वक्त नदी की पुरशोर लहरें, नदी की झूमती हुई डालियां, सनसनाती हुई हवा, सबने जैसे रूप धारण कर लिया था और सब के सब तेजी से कदम उठाए चली जाती थी अपने साजन से मिलने। उत्कंठा और प्रेम से झूमती हुई युवती की धुंधली सपने जैसी तस्वीर हवा में, लहरों में और पेड़ों के झुरमुटों में चली जाती दिखाई देती और कहती थी, साजन से मिलने के लिए। इस गीत ने सारे दृश्य पर उत्कंठा का जादू फूंक दिया था। मैं साजन से मिलन चली, साजन बसत कौन सी नगरी, मैं बौरी ना जानू, ना मोहे आस मिलन की उससे, ऐसी प्रीत भली, मैं साजन से मिलन चली। मोहिनी खामोश हुई तो चारों तरफ सन्नाटा छाया हुआ था और उस सन्नाटे में एक बहुत मध्यम, रसीला, स्वप्निल स्वर क्षितिज के उस पार से या नदी के नीचे से या हवा के झोंकों के साथ आता हुआ मन के कानों को सुनाई देता था। मैं साजन से मिलन चली। मैं इस गीत से इतना प्रभावित हुआ कि ज़रा देर के लिए मुझे ख्याल ही न रहा कि मैं कहाँ हूँ और कहाँ जा रहा हूँ। दिल और दिमाग में वही राग गूंज रहा था। अचानक मोहिनी ने कहा, उस दिए को देखो। मैंने दिए की तरफ देखा। उसकी रोशनी मंद हो गई थी और आयु की पूंजी खत्म हो चली थी। आखिर में वह एक बार जरा सा भभका और बुझ गया। जिस तरह पानी की बूंद नदी में गिरकर गायब हो जाती है, उसी तरह अंधेरे के फैलाव में उस दिए की हस्ती गायब हो गई। मोहिनी ने धीमे से कहा, अब नहीं दिखाई देता, बुझ गया। यह कहकर उसने ठंडी सांस ली। दर्द उमड़ आया, आंसुओं से गला फंस गया। जबान से सिर्फ इतना ही निकला, क्या यही उसकी आखिरी मंजिल थी? और आंखों से आंसू गिरने लगे। मेरी आंखों के सामने से पर्दा हट गया। मोहिनी की बेचैनी और उत्कंठा, अधीरता और उदासी का रहस्य समझ में आ गया और बरबस मेरी आंखों से भी आंसू की चंद बूंदें टपक पड़ी। क्या उस शोर भरे खतरनाक तूफानी सफर की यही आखिरी मंजिल थी?
दूसरे दिन मोहिनी उठी तो उसका चेहरा पीला था। उसे रात भर नींद नहीं आई थी। वह कवि स्वभाव की स्त्री थी। रात की इस घटना ने उसके दर्द भरे भावुक हृदय पर बहुत असर पैदा किया था। हंसी उसके होठों पर यूं भी बहुत कम आती थी। हाँ, चेहरा खिला खिला रहता था। आज से वह हंसमुखपना भी विदा हो गया। हरदम चेहरे पर एक उदासी सी छाई रहती और बातें ऐसी जिससे हृदय छलनी होता था और रोना आ जाता था। मैं उसके दिल को इन ख्यालों से दूर रखने के लिए कई बार हंसाने वाले किस्से लाया करता, मगर वह उन्हें खोलकर देखती भी नहीं। हाँ, जब मैं घर पर न होता तो वह कवि की रचनाएं देखा करती, मगर इसीलिए नहीं कि उनके पढ़ने से उसे कोई आनंद मिलता था, बल्कि इसीलिए कि उसे रोने के लिए ख्याल मिल जाता था। और वह कविताएं जो उस ज़माने में उसने लिखी, दिल को पिघला देने वाले दर्द भरे गीत हैं। कौन ऐसा व्यक्ति है जो उन्हें पढ़कर अपने आंसू रोक लेगा? वह कभी-कभी अपनी कविताएं मुझे सुनाती और जब मैं दर्द में डूबकर उनकी प्रशंसा करता तो मुझे उसकी आंखों में आत्मा के उल्लास का नशा दिखाई पड़ता। हंसी दिल्लगी और रंगीनी मुमकिन है कुछ लोगों के दिलों पर असर पैदा कर सके, मगर वह कौन सा दिल है जो दर्द के भावों से पिघल न जाएगा। एक रोज़ हम दोनों इसी बाग की सैर कर रहे थे। शाम का वक्त था और चैत का महीना। मोहिनी की तबीयत आज खुश थी। बहुत दिनों के बाद उसके होठों पर मुस्कुराहट की झलक दिखाई दी थी। जब शाम हो गई और पूर्णमासी का चांद गंगा की गोद से निकलकर ऊपर उठा तो हम इसी हौज के किनारे बैठ गए। यह मौलसिरियों की कतार और यह हौज मोहिनी की यादगार है। चांदनी में बिसात आई और चौपड़ होने लगी। आज तबीयत की ताजगी ने उसके रूप को चमका दिया था और उसकी मोहक चपलताएं मुझे मतवाला किए देती थी। मैं कई बाजियां खेला और हर बार हारा। हारने में जो मज़ा था वह जीतने में कहाँ। हल्की सी मस्ती में जो मज़ा है वह छकने और मतवाला होने में नहीं। चांदनी खूब छिटकी हुई थी। एकाएक मोहिनी ने गंगा की तरफ देखा और मुझसे बोली, वह उस पार कैसी रोशनी नजर आ रही है? मैंने भी निगाह दौड़ाई। चिता की आग जल रही थी, लेकिन मैंने टाल कर कहा, सांझी खाना पका रहे हैं। मोहिनी को विश्वास नहीं हुआ। उसके चेहरे पर एक उदास मुस्कुराहट दिखाई दी और आंखें नम हो गईं। ऐसे दुख देने वाले दृश्य उसके भावुक और दर्दमंद दिल पर वही असर करते थे जो लू की लपट फूलों के साथ करती है। थोड़ी देर तक वह मौन निश्चला बैठी रही, फिर शोक भरे स्वर में बोली, अपनी आखिरी मंजिल पर पहुंच गया।
कहानी सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।